हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ऑलवेज ज्ञान पर। N.G.T इसके बारे में आप लोग काफी सुने होंगे। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, किसी भी तरह का पर्यावरण से संबंधित कोई भी बात हो तो उसे निपटाने का काम N.G.T करता है। चाहे वह दिल्ली में वहाँ के राज्य सरकार को जो है वह फटकार प्रदूषण पर लगाने का काम हो, या आर्ट ऑफ लिविंग का हाल फिलहाल जो है वो जमुना नदी के किनारे जो हुआ था श्री श्री रविशंकर जी का फेस्टिवल है, उन्होंने यमुना नदी के काफी खराब कर दिया था, तो उन्हें पे भी फाइन लगाने का जो काम है वह है N.G.T के द्वारा किया गया। आखिर इसकी जरूरत क्यों पड़ी, हम लोग आगे चर्चा करेंगे N.G.T के बारे में सब कुछ, लेकिन पहले कुछ बेसिक जान लेते हैं। इसकी जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि हम लोग प्रदूषण करते हैं और पर्यावरण का ख्याल नहीं रखते हैं, तो पर्यावरण को देखने के लिए एक ऐसी बॉडी बनाई गई जो कि पर्यावरण को बचाए और लोग जो पर्यावरण के साथ नुकसान करते हैं, जैसे बिल्डिंग्स वगैरह कंस्ट्रक्शन जैसे होते हैं तो वहाँ पेड़ पौधे काट दिए जाते हैं, जो कि गलत है। अगर ज़रूरत है तो ही काटे, ठीक है, निर्माण होना अच्छी बात है, लेकिन बेवजह पेड़ों को नुकसान करना या ऐसा नुकसान ना कर देना जिससे कि पर्यावरण को काफी नुकसान हो जाए। तो सब कुछ देख करके एक संतुलन बनाने की जरूरत होती है, इसीलिए इस बॉडी का निर्माण किया गया जिसका कि नाम है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। तो हम लोग आज इसके बारे में चर्चा करेंगे, इसके बारे में जानेंगे कि आखिर ये कब स्टार्ट हुआ, कब ये बना और इसका क्या है फंक्शन, कैसे वर्क करता है, तो इसके बारे में हम लोग सब कुछ जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है उत्कर्ष और मैं इस वीडियो को प्रेजेंट कर रहा हूं। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ इस इंफॉर्मेशन को, और साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा। N.G.T क्या है? N.G.T यानी कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक विशिष्ट न्यायिक संस्था है जो पर्यावरणीय विवादों के निपटारे के लिए बनाई गई है। यह संसद से पारित राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 यानी कि यह जो है वह संसद से पारित किया गया है 2010 में के तहत, और इसकी स्थापना 18 अक्टूबर 2010 को हुई है। 18 अक्टूबर 2010 को जो है वह N.G.T की स्थापना हुई है। N.G.T की मुख्य शाखा नई दिल्ली में है। 4 जुलाई 2011 से कार्य करना शुरू किया।
2010 में जो है वो अधिनियम के तहत यह पारित हुआ कि ऐसा बनना चाहिए एक संस्था, और 18 अक्टूबर को जो है इसकी स्थापना की गई और नई दिल्ली में जो है यह 4 जुलाई 2011 से अपना कार्य शुरू कर दी। वर्ष 2010 में संस्था के वर्ष 2010 में संस्था के बाद से यह न्यायाधिकरण देश के महत्वपूर्ण पर्यावरण के रक्षक के रूप में सामने आया। यानी कि जितने भी केस है पर्यावरण से संबंधित उसे देखने का कार्य जो है वह है N.G.T के द्वारा किया गया। यह एक नई अवधारणा थी। नई अवधारणा इसलिए थी क्योंकि पर्यावरण के लिए सभी देश जो थे वह चिंतित नहीं थे। इससे पहले जो है वह न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया ने ही पर्यावरण से जुड़े मामलों में विशेष अदालत बनाई थी। भारत जो है वह तीसरे नंबर पे हुआ जिसने कि इसे शुरू किया। N.G.T के हस्तक्षेप के कारण कॉरपोरेट और उद्योग कॉरपोरेट हाउस को मिलने वाली त्वरित अनुमतियों पर लगाम लग गई। मैंने कि वीडियो स्टार्टिंग में ही शुरू में बताया कि पहले जो है वह काफी पर्यावरण का दोहन होता था, अंधाधुन फैक्ट्रियां जो है वह बनती थी, नदी नाले इन सबको परेशान करती थी, इसलिए उनके जीवों को रहने में काफी मुश्किल होती थी। जैसे कंपनी खुल गई नदी में, वो अपने कचरे को बहा रही है, जिसके कारण वहाँ की मछलियाँ जो होती थी वो मर जाती थी, लोगों को परेशानी होती थी। तो ये N.G.T जो है वह एक पावर मिली लोगों को, जो गड़बड़ करते हैं उनके लिए ये N.G.T उन पे लगाम लगाती है। इसमें जो है वह सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश जो होते हैं वह इसके अध्यक्ष होते हैं। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश लोकेश सी पंटा इसके पहले अध्यक्ष थे। N.G.T का स्वतंत्र स्वरूप इसकी खासियत है। N.G.T का स्वतंत्र स्वरूप जो है वह इसकी खासियत है। इसे नियम कानून का उल्लंघन करने वालों को सजा देने पर जुर्माना लगाने और प्रभावित लोगों को मुआवजे का अधिकार देने का अधिकार है। सजा का यह अधिकार काफी व्यापक है, अर्थात इनके एक कानून बने हुए हैं जिसके तहत ये अपने सजा को निर्धारित करती है। यह सजा जो है वह कैद भी हो सकता है, फाइन भी हो सकता है और उनके ऊपर जो है ये दोनों लगाया जा सकता है। पर्यावरण में जैसा जिसका नुकसान है वो भरपाई जैसे हो सकता है वैसे इसे किया जाता है। सजा का यह अधिकार है काफी व्यापक है। सश्रम कारावास जैसे सख्त सजा भी सुना सकता है, यानी कि इससे N.G.T को काफी पावर दिया गया है कि आप अगर पर्यावरण का कोई भी नुकसान करते हैं तो उस पर पूरी तरह से, चाहे कोई भी हो, अगर इस देश के नेता हो या कोई भी हो, तो अगर वो पर्यावरण के साथ अगर खिलवाड़ करेंगे तो N.G.T उन पे भी लगाम लगाएगा। तो यह काफी अच्छी पहल है देश के लिए। तो उम्मीद करते हैं N.G.T के लिए जो बेसिक है, ये जानकारी है मैंने लाया। उम्मीद करते हैं कि आपको यह पसंद आया होगा। अगर यह पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ ही इस इंफॉर्मेशन को शेयर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही हम टॉपिक लाते रहते हैं आपके लिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।